आज हम इस वीडियो में सिखने वाले हैं Organizations of Commerce and Management के चैप्टर नमबर एट पे चैप्टर नमबर एट मार्केटिंग के सदी नमबर वन के सदी नमबर वन बैसे डिपेंड है आपका टाइपस ऑफ मार्केट टाइपस ऑफ मार्केट होता है क्या टाइपस ऑफ मार्केट मतलब कि आप कहां से गुद्स पर्चेस कर रहे हो तो वह बिसली वह प्लेस कुन सा है तीके उस प्लेस को हम बोलेंगे टाइपस ऑफ मार्केट जैसे फॉर एक्जामबल यादा थ्री टाइपस ऑफ दा मार्केट फर्स जो होता है वह लोकल मार्केट ह यह करता है कि मेरे आसपार में जहां पर रहता हूं मेरे एरिया में कितने मार्केट में समझता हूं और नेक्स जो होता है नेशनल मार्केट National market मतलब कि मैं किसी state wise में जाके कोई goods purchase करता हूँ मतलब मैं रहता हूँ Mumbai में और मैं जाके दिली में purchase करता हूँ तो मैं इसको क्या बुलूँगा National market and जो third one आएगा वो है international market यानि कि मैं रहता हूँ India में और मैं purchase करता हूँ goods किसी foreign country से देखे तो इसको मैं क्या बलूँगा international market local market मतलब जो मेरे घर के आसपास है national market मतलब कि state wise हो गया and international मतलब country wise हो गया देखे तो यह तीन टाइप के आपके market यहाँ पे दिये गए तो चलिए start करते हम case study और इस case study को समझते बिसकि यह जो case study दिया गया इसमें तीन क्यारक्टर दिये गया Mr. X Mr. Y and Mr. Z Mr. X purchase करते हैं goods अपने नियरे shop में Mr. Y purchase करता है mobile from the Tokyo and Mr. Z और नंदूर बार यह purchase करता है electronic goods from Delhi तो यहाँ पे आपको त्री टाइप से given है Mr. X local market से purchase कर रहा है Mr. Y international market से purchase कर रहा है and Mr. Z यह national market से purchase कर रहा है तो इसके जो question दिया गया यह इसी base पर दिया गया तो चलिए first question दिख रहेते first question है from which types of market does Mr. X purchase तो आपको सम्झे में आ गया होगा इसका answer second question है name the types of market where Mr. Y deal and third state the types of market where Mr. Z purchase goods तो इसका answer होगा first question अपने पार from which types of market does Mr. X purchase Mr. X purchase goods from local market इसका answer होगा second का answer होगा name the types of market from where Mr. Y deal तो Mr. Y purchase mobile from Tokyo a foreign market and hence he deal in the international market and third question था state the types of market from the Mr. Z purchase goods तो Mr. Z ने नंदूर बार में रते हैं और वो पर्चेस कर रहे है लक्तुनानी goods from Delhi that is means from the national market तो आयों कि यह जो question था और इसके जो case study थे यह आपको समझ में आगे होंगे वीडियो कैसा